Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आप सभी बोर्ड क्लास में होंगे। बोर्ड क्लास एक एक्साइटमेंट होता है कि हम बोर्ड क्लास में, क्योंकि कब से वेट कर रहे थे कि कब हम भी बोर्ड क्लास में होंगे और हम भी Board Exam देंगे। एक्साइटमेंट अलग है, लेकिन जैसे जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आ रहे हैं, जैसे जैसे नवंबर आ गया है, दिसंबर आने वाला है, वैसे वैसे थोड़ा सा नर्वस भी फील कर रहे होंगे। अच्छा, Board Exam होने वाले हैं, इस बार बोर्ड के एग्ज़ाम है और पता नहीं क्या होगा, मेरी तो तैयारी भी नहीं हो पाई, स्कूल भी नहीं लग रहे हैं इस बार, तो ट्यूशन भी नहीं जा पा रहे हैं, उफ अभी तक तो सारा सिलेबस नहीं हुआ, Maths में मैं पीछे रही हूँ, बहुत सारी टेंशन हो जाती है। और ऊपर से जो टेंशन होती है वो टेंशन इसलिए भी होती है कि रिलेटिव बार बार कॉल करके पूछते हैं अच्छा बोर्ड में हो गई, और मन मन में सोच भी रहे होंगे कि अच्छा इस बार पता चलेगा, पिछली बार तो अच्छे मार्क्स आ गए। तो हम भी थोड़ा प्रेशर फील करते हैं। प्रेशर फील एक्सपेक्टेशन से भी होता है, पेरेंट्स भी एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा मुन्ना या हमारी मुन्नी कुछ बेहतर करके दिखाएंगे, लेकिन इतना आसान नहीं है 90% से अबोव मार्क्स लेना, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है 90% से अबोव मार्क्स लेना। पता है, अगर आपके 70% मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप उतना ही जानते हो, उतना ही अच्छे तरीके से तैयारी करते हो जितना कि 99% वाला। फिर ये कमी कहाँ रह जाती है कि आपके 70 क्यों रहे, उसके 99 कैसे रहे? आपने क्लास में देखा होगा कि आप खूब मेहनत करते हो और आपके साथ के फ्रेंड्स है वो भी उतनी मेहनत करती है या करता है, और मार्क्स में डिफरेंस आ जाता है। समझ में नहीं आ पाता कि कमी कहाँ रह जाती है, क्या तैयारी में कमी रह जाती है या पैटर्न में कमी रह जाती है। आज हम उन्हीं 15 टिप्स की बात करने वाले हैं। 15 टिप्स, ये सिर्फ टिप्स आपके लिए नहीं, बोर्ड एग्जाम्स के लिए नहीं। आप लाइफ में कभी भी किसी भी एग्जाम की तैयारी करोगे तो उन एग्जाम में इन 15 टिप्स को हमें ध्यान में रखना है कि हम कैसे तैयारी करें। तो ये मुश्किल बिल्कुल नहीं है, आसान है। 70% पे हो तो आपके लिए आसान है क्योंकि आप 99% के लेवल पे ऑलरेडी हो, कुछ मिस्टेक कर रहे हो, कुछ गलतियां कर रहे हो। अगर आप 60% पे हो तो भी आप कर सकते हो, यू कैन डू। तो सबसे पहले हमें क्या करना है इस तैयारी में? सबसे पहले तो ज़रूरी है कि हमें हार्डवर्क पे फोकस नहीं करना है, सिर्फ हमें स्मार्ट वर्क करना है, क्योंकि अब सिर्फ हार्डवर्क का टाइम नहीं है, स्मार्ट वर्क का टाइम है। यानी कि हमें अपनी स्टडी को ठीक से मैनेज करना है। हार्डवर्क का मतलब यानी कि हम 8-8 घंटे 10-10 घंटे पढ़ें, ये कौन सा आईएएस का एग्जाम थोड़ी है, बोर्ड एग्जाम्स हैं, नॉर्मल एग्जाम्स हैं, नाइन्थ में दिए वैसे ही टेंथ में दे रहे हो, लेकिन थोड़ा सा प्रेशर है आपके ऊपर। तो उसको रिलीज़ करने के लिए हमें क्या करना है, पहले जो स्टेप हम बात करें, 15 टिप्स की बात नहीं करें, उससे पहले की बात करें कि हमें स्मार्ट वर्क के फो-, फोकस करना है। सेकंड ये है कि हमें खुद को ये मानना है कि हम कर सकते हैं। पता, जीत में और हार में एक ही डिफरेंस होता है, एक लाइन का।
आई वॉन्ट टू और I have to. I want to और I have to. Want to में अगर आते हो it means that you are going to do hundred percent आप 90 अबव लेने वाले हो, आप लाइफ में सक्सेस होने वाले हो अगर आप वॉन्ट टू में। वॉन्ट टू मतलब आप चाहते हो या फिर करना पड़ रहा है, क्योंकि जब हम कोई चीज़ चाहते हैं तो हम 100% वो करते हैं, हमें सक्सेस मिलती है। लेकिन हैव टू की पोजीशन में यानी हमें करना पड़ रहा है, घर वाले कह रहे हैं करना पड़ रहा है, क्या करें, बड़े ब्रदर या सिस्टर ने अच्छे स्कोर लिए हैं, पढ़ना पड़ रहा है, क्या करें, ट्यूशन घर वाले भेज रहे हैं, पढ़ना पड़ रहा है। अगर आप हैव टू में हो यानी कि आपका मन नहीं करा, कुछ भी नहीं हो सकता आपका। तो पहली चीज़ कि हमें स्मार्ट वर्क पे फोकस करना है। दूसरा ये कि हमें वॉन्ट टू की सिचुएशन में आना है, वॉन्ट टू कि हम चाहते हैं, ओके। और तीसरी ये है कि हमें खुद के ऊपर विश्वास होना चाहिए। Yes I can do and I will do, मैं कर सकता हूँ। यानी कि पहले तो ये कि हमें करना चाहते हैं और दूसरा ये मानना है कि मैं कर सकता हूँ, क्योंकि अगर जब तक ये नहीं सोचोगे मैं कर सकता हूँ तब तक भी कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि एक्साइटमेंट सारा ख़त्म हो जाता है, हमें लगता ही नहीं। आपको अगर ये लग रहा है कि नहीं मैं ट्वेंटी फर्स्ट पोजिशन पे हूँ क्लास में, मैं टॉप नहीं कर सकता, अगर आपने मान लिया ना, यकीनन आप नहीं कर पाओगे। क्योंकि सबसे पहले तो आपको खुद को मनाना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप खुद को नहीं मानोगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। एक छोटी सी स्टोरी मैं बताता हूँ आपको। दो बच्चे थे, बेस्ट फ्रेंड थे, एक था छः से सात साल का, एक था बारह से तेरह साल का। बेस्ट फ्रेंड थे, साथ साथ खेलते थे, साथ साथ पढ़ते थे, साथ साथ स्कूल जाते थे, यानी क्लास सेम में नहीं थे लेकिन स्कूल जाते थे, साथ साथ टीवी देखना, साथ साथ इधर उधर निकलना, साथ साथ खाना पीना, नहाना, नहीं नहाना थोड़ा ज़्यादा हो गया, मतलब सब कुछ साथ साथ करते थे, ओके। तो बेस्ट फ्रेंड थे, गांव में रहते थे किसी गांव में। तो वहाँ पर गांव में क्या होता है कि जैसे समर वेकेशन होता है तो उस वक्त गांव के लोग सोते हैं दोपहर को, दिल्ली जैसा लाइफ नहीं है, वहाँ पे दोपहर को भी सोना होता है। और बच्चों की, हम जैसे बच्चों की समस्या क्या होती है, समस्या ये होती है कि नींद नहीं आती बिल्कुल भी, दिन में तो बिल्कुल भी नहीं आती। तो ये होता था उन दोनों का रूटीन कि वो गांव से बाहर निकल जाते थे, बाहर की साइड में कुछ पेड़ पौधे होते थे, उन पेड़ पौधों के पास वहाँ पे वो खेलते थे। तो वहाँ पर एक दिन ऐसे ही खेलने गए थे दोपहर को, तो वहाँ एक कुआँ था जो गांव में होता है, पानी का सोर्स होता है जहाँ पर पानी की कमी होती है। कुआँ था, खेलते खेलते जो बड़े वाला बच्चा है वो उस कुएं में गिर जाता है। बड़े वाला बच्चा जो बारह तेरह साल का था वो कुएं में गिर जाता है। वहाँ पर उस वक्त दोपहर में कोई नहीं होता, आसपास कोई नहीं था। जो छोटा बच्चा है वो आव देखता ना ताव देखता, मतलब वो गिरा और तुरंत उसको कुछ नहीं सूझा। उसने देखा कि रस्सी से बंधी हुई एक बकेट, बाल्टी पड़ी है, उसने उसके अंदर डाली और उस बच्चे को खींच के निकाल लिया। निकल गए, बात ख़त्म।
लेकिन उनके मन में ये नहीं था कि हम गिरे कैसे, उनके मन में ये था कि डांट लगेगी घर जा कर के। गांव में ये होता है, हर कोई आपको जानता है कि जैसे ही घर तक पहुंचेंगे चार पांच तो हमें मिल ही जाएंगे डांटने वाले। तो टेंशन थी, लेकिन बच्चे थे, ये डिसाइड किया कि झूठ नहीं बोलेंगे। तो जैसे निकले एक दो मिले कि कैसे भीग के आए हो, तो बताया कि ऐसे ऐसे कुएं में गिर गए थे। किसी ने बात नहीं मानी, मतलब ये कुएं में गिर गया था और इसने निकाल दिया, मतलब मजाक कर रहे हैं। तो धमका दिया कि झूठ बोलते हो अभी से। उसके बाद गांव के चौक में गए तो वहाँ पर कुछ लोग ताश वगैरह खेल रहे थे। उसमें एक रहीम काका भी थे जो गांव के बुज़ुर्ग थे, बड़े सम्मानित व्यक्ति थे। जो रहीम चाचा उनके आसपास लोग बैठे थे, उनमें से एक ने पूछ लिया कि लल्ला कहाँ भीग कर आ गए? तो बता दिया कि ऐसे ऐसे मैं कुएं में गिर गया था और इसने मुझे निकाल लिया। अब मतलब उसने भी कहा कि झूठ बोल रहे हो आप तो। तो रहीम चाचा उन्होंने कहा नहीं बच्चे हैं, बोल रहे हैं तो वो झूठ थोड़ी बोलेंगे, सही बोल रहे हैं। तो आसपास के लोग थे, उन्होंने कहा कि आप भी इन कहाँ बच्चों की बात में आ गए, मतलब ये तेरह साल का और ये छः साल का बच्चा जिसे एक बाल्टी नहीं निकल सकती पानी की भरी हुई कुएं में से, वो इसको निकाल देगा, ये झूठ बोल रहे हैं। रहीम चाचा ने कहा कि नहीं बच्चे कह रहे हैं तो कह रहे हैं, वास्तव में ऐसा था भी। अब उस बच्चे ने कैसे करके दिखाया, उसको कैसे निकाला, इसका कारण ये था कि पहला, दो कारण थे। पहला, वहाँ पर कोई नहीं था, कोई भी नहीं था। अगर कोई होता तो वो नहीं निकाल पाता। क्यों नहीं निकाल पाता? क्योंकि कोई होता तो वो उसको कहते छोटे बच्चे को कि बेटा आपसे नहीं हो पाएगा, ये तुमसे नहीं हो पाएगा, तुम छः साल के हो, आपसे बाल्टी पानी की नहीं निकल सकती, इसको कहाँ से निकालो। वो निकाल पाता, नहीं निकाल पाता। दूसरा, वो खुद भी वहाँ नहीं था। खुद खुद क्यों नहीं था? क्योंकि उसके पास सोचने को टाइम नहीं था। अगर उसके पास टाइम होता तो वो सोचता, क्या सोचता, मैं छः साल का, वो तेरह साल का, मेरे से नहीं होगा। लेकिन वो खुद भी नहीं था, इसलिए वो वो काम कर पाया। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि पहली चीज़ हम खुद को तसल्ली दें कि हम कर सकते हैं, क्योंकि हम कोई भी काम करते हैं उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता कौन होती है? हम खुद होते हैं। हम सोचते हैं, प्लानिंग करते हैं, हम 90 परसेंट लेंगे, हम 95 परसेंट लेंगे, उसके बाद दिसंबर नज़दीक आता है हम 90 पे आ जाते हैं, जनवरी में 85 पे आ जाते हैं, फरवरी में 80 पे आ जाते हैं, एग्ज़ाम वाले डे पे तो आ जाते हैं कि ये ऊपर वाले बस पास करवा दें, वहाँ तक अटक जाते हैं। तो तसल्ली दीजिए कि आप कर सकते हो और आप करोगे, और you want to not you have to, आपको ये करना है, आप चाहते हो उसको करना, और हमें स्मार्ट वर्क पर फोकस करना है। ओके, तो ये चीज़ें हमें पहले मेंटली तौर पे प्रिपेयर होनी है।
छोटी चीज़ें नहीं है, सब कुछ बदल देगी ये चीज़ें। अगर आपने ये मान लिया कि मैं करना चाहता हूँ और मैं कर सकता हूँ, तो बहुत कुछ रास्ता आसान हो जाएगा। अब हम 15 टिप्स की बात करते हैं कि हमें और क्या-क्या करना है कि हमारे 90% बोर्ड एग्जाम्स में आ जाएं, ईजिली आ जाएंगे। तो चलिए हम एक एक करके उन टिप्स की बात करते हैं। 15 tips on how to score above 90% in board exams. तो हमने स्मार्ट स्टडी की बात की है कि हमें स्मार्ट स्टडी पे फोकस करना है। इसमें पहली जो बात है हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो है prepare time table. Time table बनाना है। अब बनाते होंगे आप में से काफ़ी सारे बच्चे बनाएंगे, लेकिन टाइम टेबल कैसे बनाना है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम उस तरीके से टाइम टेबल नहीं बनाते। टाइम टेबल बनाने का मतलब ये नहीं कि अच्छा हम सुबह ये पढ़ेंगे, शाम को ये पढ़ेंगे, दो दिन पढ़ेंगे और उसके बाद तीसरे दिन टाइम टाइम फिस टाइम टेबल हमारा ख़त्म। ऐसा होता है, मेरे साथ भी होता था, आपके साथ भी होता होगा। तो हमें टाइम टेबल प्रिपेयर करना है किसके अकॉर्डिंग, कि वो वेल सूटेबल हो, फ्लेक्सिबिलिटी हो, कि उसमें चेंज कर पाए। पहली चीज़ कि जो फॉलो हो उसके फर्स्ट, ओके, फॉलो करना है हमें, ऐसा बनाना है। अब जो टाइम टेबल बनाना है उसमें एक और चीज़ इंक्लूड करनी है, वो है कि कंप्लीट शेड्यूल बनाना है हमें। जैसे आप टाइम टेबल मान लीजिए आप दिवाली के बाद बना रहे हो, तो आपको देखना है कि दिवाली के बाद आप कैसे शेड्यूल फिक्स करोगे कि आपकी जैन तक पहली बार रिवीजन कंप्लीट हो जाए। फेब में सेकंड रिवीजन हो जानी चाहिए, हो जानी चाहिए ना फेब ट्वेंटी तक, और उसके बाद आप एग्जाम्स के अकॉर्डिंग सेट हो पाओ। तो वो शेड्यूल भी सेट करना है क्योंकि उसमें मज़ा आता है। मज़ा किस लिए आता है? क्योंकि हम खुद की प्रोग्रेस को चेक कर पाते हैं। अच्छा इतना सिलेबस रहता है, इतना रहता है, इतना कवर करना है, तो हमें वो टू आवर्स है वो कम लगने लगते हैं। पहली चीज़ हमें ये ध्यान रखना है कि टाइम टेबल हमें बनाना है डे टू डे का, और टाइम टेबल हमें बनाना है पूरे टाइम का। बड़ा इजी सा है क्योंकि मेरे खुद के स्टूडेंट्स हैं वो ऐसे ही फॉलो करते हैं, फॉलो करते हैं, मैं उनको प्रिपेयर करके देता हूँ कि हमें ये ये करना है। उनको इवन दिसंबर के बाद पता होता है कि जैन में किस डेट को कौन सा एग्जाम होने वाला है, कौन सा हम क्लास टेस्ट लेने वाले हैं। तो आपको भी ऐसा ही सेट करना है। ओके, दो टाइम टेबल बनाने, पहला डे का और दूसरा है कंप्लीट शेड्यूल का। अब जो टाइम टेबल बनाना है उसमें आपको एंटरटेनमेंट के लिए टीवी देखना है, म्यूजिक सुनना है, वो सब कुछ भी इंक्लूड करना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हार्ड स्ट्रिक्ट बना दिए वो फॉलो होगा, नहीं होने वाला किसी भी हाल में। तो टाइम टेबल बनाइए और अपने अकॉर्डिंग बनाइए, क्योंकि हर किसी का फॉलो सेम नहीं हो सकता। आपके घर का शेड्यूल है, आपका अपना शेड्यूल है, उसके अकॉर्डिंग कीजिए। अब टाइम टेबल में एक और चीज़ करनी है, सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स है। ट्वेंटी फोर आवर्स में से आप आठ घंटे सोते होंगे, खाना पीना नहाना धोना इन सब में लगा लीजिए बारह घंटे हो गए। घर पे हेल्प करवानी है गर्ल्स को स्पेशली ज़रूरी होता है, तो आप उसमें लगा लीजिए कि ये चौदह घंटे हो गए, दो घंटे इधर उधर भी होगा, ये भी लगा लीजिए सोलह घंटे के आसपास हो गया टाइम। उसके बाद कुछ देर आपको रेस्ट भी ज़रूरी है, ऐसे थोड़ी है कि सोलह घंटे आपने कुछ किया है, उनमें से आठ घंटे वर्क किया है, चलो वो भी अट्ठारह घंटे हो गए, छः घंटे बचे हैं आपके पास, सिक्स आवर्स। सिक्स आवर्स आपके पास है कब? जब आप स्कूल नहीं जा रहे हैं तब है, स्कूल जा रहे हो तो शायद इतने भी ना बचे। अगर सिक्स आवर्स है, आपको तीन घंटे पढ़ना है, चार मैक्सिमम पढ़ना है, बहुत है, लेकिन चार पढ़ना है मतलब चार पढ़ना वो स्टडी के नाम पे होने चाहिए। अब हम कहने को कहते हैं बड़ा सारा दिन पढ़ते रहते हैं, सारे दिन की ज़रूरत नहीं है कि आप सारा दिन लगे रहो। आपको जो चार घंटे डिवोट करने हैं वो चार घंटे सोचिए कौन से डिवोट करने हैं, और वो स्टडी मतलब स्टडी होनी चाहिए। ओके, तो पहला ये कि हमें एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाना है, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस भी करने वाले हैं कि टाइम टेबल हम कैसे प्रिपेयर करने हैं, एक आपको मॉडल टाइम टेबल अवेलेबल हम करवाने वाले हैं। उसके बाद दूसरी जो चीज़ हमें फोकस करनी है, हमारा टाइम टेबल बन गया, हमें अपना टारगेट सेट करना है। टारगेट सेट कीजिए, आपके नवंबर में आप अपना टारगेट सेट कर सकते हो। जैसे एक स्कूल लग रहा होता तो हमारा टारगेट होता है कि आप अगर जुलाई टेस्ट में सिक्सटी परसेंट ले रहे हो दैट्स ओके, लेकिन अगली बार जब आप दोगे सितंबर टेस्ट तो आपके सिक्सटी फाइव होने चाहिए, नवंबर में आपके सेवेंटी होने चाहिए, सेवेंटी फाइव होने चाहिए। टारगेट सेट कीजिए, खुद का टारगेट, उसको अचीव करने की कोशिश कीजिए। आप टारगेट सेट करने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ एग्जाम नहीं हो रहे हैं, तो आप टारगेट सेट कीजिए कि इस सब्जेक्ट में आप कितने लेने वाले हो, मज़ा आएगा फिर ज़्यादा, टी ट्वेंटी हो जाएगा फिर तो। आपको हिंदी में नाइन्टी स्कोर करना है, आपका सब्जेक्ट मैथ्स थोड़ा वीक आपको लग रहा है, कोई ना आप उसका कम स्कोर है वो टारगेट सेट कीजिए। लेकिन जब आपको ये लगेगा कि हाँ मैथ्स में मेरे सेवेंटी फाइव आने वाले हैं, तब आपको ये लगेगा कि हिंदी मेरा स्ट्रॉन्ग है तो मैं हिंदी में क्यों ना नाइन्टी फाइव ले जाऊँ, मज़ा आएगा ना। तो वो टारगेट सेट कीजिए कि ये मुझे लेने हैं। आपकी हेल्प बुक, आपकी बुक के पहले पेज पे बड़ा सा लिख दीजिए कि मेरा टारगेट इस सब्जेक्ट में ये रहने वाला है, तो उसमें आप ऑटोमेटिक बूस्ट, आपको बूस्टर मिलेगा कि मुझे ये करना है और यहाँ पर इससे कम नहीं होने वाले। ओके, टारगेट सेट करने में एक और मज़ा भी आता है कि जब हम नाइन्टी का सोचते हैं, नाइन्टी का टारगेट लेके चलते हैं, एटी तो आएंगे, आएंगे ना, क्योंकि हम जब टारगेट लेके चलते हैं, जैसे आपने कई बार देखा होगा कि घर में आपको साफ़ सफाई में लगा दिया, आपको लगता है कि दो घंटे में करना है, तो दो नहीं तो ढाई घंटे में हो ही जाता है। आपको लगता है कि मुझे शाम तक आना है, तीन बजे तक आना है, चार बजे तक आ ही जाओगे, आ जाते हो ना, कहीं मार्केट से वापस आना होता है। अगर टारगेट सेट नहीं करेंगे तो कोई गारंटी नहीं होती, फिक्स नहीं होता, मज़ा भी नहीं आता। आप जैसे आ, कुछ बच्चे हैं टारगेट सेट करते हैं कि हमें सिविल सर्विस की तैयारी करनी है, आईएएस बनना, आईपीएस बनना, बड़ी अच्छी बात है। आईएएस नहीं बन पाए तो क्या होगा? आईएएस नहीं बन पाए तो पटवारी तो लग ही जाएंगे, लगेंगे कि नहीं लगेंगे, कुछ तो बनेगा उनका। तो यही है कि हमें टारगेट सेट करना है। टारगेट अगर अचीव नहीं हुआ तो एटलीस्ट हम उसके आसपास ज़रूर रहेंगे, वो बेहद ज़रूरी है टारगेट सेट करना खुद के मोटिवेशन के लिए, क्योंकि अगर टारगेट ही नहीं है तो हम शायद टेन डेज़ तक पढ़ जाएंगे, पढ़ पाएंगे, फिफ्टीन डेज़ तक, क्योंकि बाद में हमारे मन में वो आ जाएगा कि छोड़ो सब मोह माया है, छोड़ो जितने आएंगे उतने अच्छे हैं। जब तक हमारे मन फिक्स नहीं होगा तो हम उतने अच्छे तरीके से हमारा माइंड है वो रिस्पॉन्स नहीं कर पाता। तो पहला हमें टाइम टेबल बनाना है, दूसरा हमें सब्जेक्ट वाइज और ओवरऑल अपना एक टारगेट फिक्स करना है कि हमें करना क्या है। तीसरा जो हमें स्टेप लेना है वो ये है कि हमें अपना एक Learning स्टाइल है वो फाइंड आउट करना है। Learning स्टाइल हर किसी का अलग होता है। कोई रात को पढ़ना पसंद करता है, कोई सुबह पढ़ना पसंद करता है, किसी को ट्यूशन जाना पसंद होता है, किसी को बोल बोल के पढ़ना पसंद होता है। हर किसी का यूनिक होता है, कॉपी मत कीजिए। मेरे एक स्टूडेंट थे लास्ट टू लास्ट ईयर, गुंचा सांजा, रात को शाम को इवनिंग को लगभग सात साढ़े सात बजे सो जाते थे। उनके ब्रदर आए थे स्कूल में तो उन्होंने मुझे बताया ग्यारह बजे उठते थे, मतलब जब सारे सोने को होते थे वो उठते थे और उसके बाद जब तक मतलब ऊपर वाले की इच्छा तक वो पढ़ते जाते थे। उनका स्टाइल था, सी डिड सो वेल, बहुत अच्छा किया उन्होंने एग्जाम्स में। अब कुछ बच्चे हैं सुबह उठ करके पढ़ना उनको अच्छा लगता है, कुछ बच्चे होते हैं उनको मत-, जैसे ही स्कूल से गए उसके बाद शाम के जो टू आवर्स है उसमें पढ़ना अच्छा लगता है। अपना एक स्टाइल पैटर्न, यूनिक पैटर्न ढूंढिए कि आपको पढ़ना कैसे है। आपको चैप्टर में से पढ़ना है, आपको क्वेश्चन आंसर्स करने हैं, कैसे करना है, तो अपना एक स्टाइल है उसको लिख लीजिए, क्योंकि हम लिखते नहीं तो जब दूसरा तैयारी करा, अच्छा तू ऐसे पढ़ता है, मैं भी ऐसे करता हूँ, और हम कंफ्यूज होते हैं। जब तक हम सही से पकड़ पाते हैं कि हमें कैसे पढ़ना है तब तक हमारे एग्जाम आ जाते हैं। तो अपना फाइंड कीजिए कि क्या बेटर रहेगा, जो बेटर रहेगा उससे चिपके रहिए कि हमें ऐसे ही करना है। जैसे सुबह उठते हो, आपको मान लीजिए आप फोर थर्टी पे उठने की कोशिश करते हो, कोई बात नहीं, फोर फाइव सिक्स डेज आपको नींद आएगी, दिक्कत होगी, लेकिन बड़ा मज़ा बहुत आएगा आएगा क्योंकि आपको वही यूनिक स्टाइल सेट हो रहा है। तो अपना एक जो यूनिक स्टाइल है Learning का उसको आप फाइंड आउट कीजिए कि आप उसको कैसे सेट करने वाले हो। ओके, तो उसको भी फिक्स करना है क्योंकि टाइम टेबल बनना तभी फिक्स हो पाएगा और उसको आपको फॉलो करना है, you have to follow that one. उसके बाद फोर्थ जो चीज़ करनी है हमें ये कि सोना है, स्लीप एंड स्टडी। जब हम सो करके उठते हैं, अपनी नींद पूरी होती है, थर्टी फाइव परसेंट ज़्यादा माइंड वर्क करता है हमारा अगर नींद कंप्लीट होती है। एक स्टडी हुई थी, उस स्टडी के तहत ये पता चला कि जो बच्चे रात को प्रिपेयर करके सोते हैं यानी प्रिपेयर करके सोते हैं, वो अच्छे से सोते हैं और पूरी नींद लेते हैं, वो ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर पाते हैं, फोर्टी परसेंट बेटर परफॉर्म करते हैं बाकी बच्चों से। क्योंकि जब हम सुबह हड़बड़ी में तैयारी करते हैं, अच्छा मामा ब्रेकफास्ट बना रहे हैं, हम लर्न कर रहे हैं, उस वक्त हमारी उतनी परफॉर्मेंस बेटर नहीं रह पाती। तो हमारा सोना बेहद ज़रूरी है कि आप अपने सोने का टाइम फिक्स रखिए। जैसे बेटर ये रहता है कि स्कूल है या कोचिंग क्लासेस दोपहर को सोना है तो सोइए, बेहद ज़रूरी है। ओके, तो ये भी आपको ये नहीं करना कि अच्छा एग्ज़ाम्स आगे मुझे चार घंटे सोना है, पाँच घंटे सोना है। एक्चुअली में आप अपनी नींद को ख़राब करोगे, आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव नहीं होने वाली उससे, तो उसको हमें बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। पांचवा जो हमारा है कि let go the distractions. Distractions कौन से हैं? हमारे पास सेल फोन है, अब तो लॉकडाउन में सबको अवेलेबल करवा दिए, घर वालों ने ज़बरदस्ती दिलवा दिए, अगर नहीं लेना चाहते थे तो भी, और हमारे पास वैसे भी ऑलरेडी थे। डिस्ट्रैक्शंस हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, डिस्ट्रैक्शंस हमारे फ्रेंड्स हैं, डिस्ट्रैक्शंस हमारे कज़न्स हैं, टीवी हैं, डांस हैं, हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, सारे ही डिस्ट्रैक्शंस में आते हैं। तो उनको कब कांटेक्ट करना है, कैसे करना है, वो सोचिए। क्योंकि डिस्ट्रैक्शंस में सोशल मीडिया अकाउंट इसलिए ज़्यादा है कि हम 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं और दो घंटे के बाद उसको बंद करते हैं, हमें पता ही नहीं चलता कब तक हमें इसको ओवर करना है। तो डिस्ट्रैक्शंस से को अवॉइड करना है। अवॉइड करने का मतलब ये है कि जब स्टडी टाइम है तो बता दीजिए घर वालों को कि ये मेरा स्टडी टाइम है, उस वक्त आपको कुछ नहीं चाहिए। अब ब्रेक्स में कर सकते हो, इंपॉर्टेंट कॉल्स करनी आप कीजिए आपको। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आपने ठीक से फोकस कर लिया ना ऊपर वाले जो पॉइंट्स है कि हमें टाइम टेबल का अकॉर्डिंग, तो शायद धीरे धीरे सिक्स सेवन डेज आपको फील होगा, उसके बाद आपको ऑटोमेटिक लगेगा कि नहीं इतना ज़्यादा भी ज़रूरी नहीं है। तो कंट्रोल करना शुरुआत में ज़रूरी है। आप सोशल मीडिया अकाउंट से जैसे मैसेंजर्स है उसको आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, मैसेज कम आएंगे। आपको लिए ज़रूरी नहीं है कि इस वक्त आप इंस्टा को फॉलो करो। हाँ, फेसबुक एफ बी पे हो, व्हाट्सएप हो, ज़रूरी है तो उसको भी आप साइलेंट कीजिए, नोटिफिकेशन ऑफ कर दीजिए, डिस्ट्रैक्शंस काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। आप ऑनलाइन स्टेटस जो एक्टिव ऑन होता है वो भी आप एफ बी का ऑफ कर सकते हो। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको आप कीजिए, क्योंकि करना है, you have to if you want to score better. आपको करना है अच्छा तो ये भी करना पड़ेगा। ओके, तो इनसे हमें बचना है, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है आपको 90 परसेंट से नीचे खींचने में, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये रहने वाली है। उसके बाद जो सिक्स्थ है कि हमें पोमोडोरो टेक्निक को अपनाना है। ये पोमोडोरो टेक्निक क्या है? पोमोडोरो टेक्निक का मतलब ये है कि 25 मिनट्स पढ़िए और 5 मिनट्स का ब्रेक लीजिए। It means that 50 minutes पढ़िए और 10 मिनट्स का ब्रेक लीजिए, कंटिन्यूस नहीं पढ़ना है।
कंटिन्यूस हम जब पढ़ते हैं 50 मिनट्स बहुत होते हैं। अगर आप पढ़ रहे हो कोशिश कीजिए कि 25 प्लस 5, 25 प्लस 5 इस टेक्निक को अपनाइए। आप 25 मिनट्स पढ़िए, 5 मिनट्स के लिए आप थोड़ा सा पानी पीने निकल जाइए, टहल आइए, घर वालों से हाल चाल पूछाइए, थोड़ा कुछ भी सोशल मीडिया को छोड़ के, क्योंकि मोबाइल में घुस गए तो 2 घंटे मिनिमम चाहिए आपको। तो उसको छोड़ करके आप कोई सॉन्ग सुन सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, तो या फिर बुक को क्लोज, यानी इसमें फिक्स है कि 25 मिनट्स मीन्स 25 मिनट्स, ये नहीं कि नहीं मूड हुआ तो हम ब्रेक लेंगे, इसको ही हमें फॉलो करना है। 25 मिनट्स 5 मिनट्स ब्रेक, 25 मिनट्स 5 मिनट ब्रेक्स। इसमें आप अलार्म सेट कर सकते हो और 5 मिनट्स के बाद दोबारा से आपको स्टडी पे आना है। उस वक्त आप रिलैक्स हो जाइए, आंखें बंद कर लीजिए, ओके। तो ये टेक्निक बहुत हेल्पफुल होती है। जैसे कई सारे देश है, फिनलैंड है, या फिर हम यूरोपियन कंट्रीज़ के मोस्ट कंट्रीज़ की बात करें, प्राइवेट कंपनीज है वो पोमोडोरो टेक्निक्स को अडॉप्ट करती है। इससे देखा गया है कि जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका व-, जो वर्किंग आउटपुट्स है वो बेहद इम्पोर्ट, अ, इम्प्रूव हुआ है। क्यों हम कंटिन्यूस जब एफर्ट्स करते हैं तो धीरे धीरे हमारा जो स्पीड है, Learning स्पीड है, वो कम होती जाती है। हम अगर 25 से 125 पे जाएंगे तो शायद हम उतना ही सीखेंगे जितना 50 मिनट्स में हमें सीखना था, यानी कि हमने वो टाइम वेस्टेज किया। तो हमें पोमोडोरो टेक्निक को भी फॉलो करना है। उसके बाद सेवन्थ जो स्टेप है कि write down tough topics, start with the tough topics. हमें सबसे बड़ी समस्या कहाँ आती है, जब आप 90% का सोच रहे हो तो कई बार मोस्टली बच्चे जो मेरे जैसे हैं बेचारे, जिनको Maths में 20 से ज़्यादा काउंटिंग नहीं आती, 2 के टेबल्स के बाद बड़ी समस्या होता, होती है, तो दिक्कत ये होती है कि उफ Maths आ गया, वो तो ठीक है सर, बाकी सब कुछ हम कर लेंगे, लेकिन Maths और साइंस का क्या करें, साइंस में Physics का क्या करें, न्यूमेरिकल्स का क्या करें, ऐसा हम सोचते हैं। एसएस में History का क्या करें, डेट्स। लेकिन ये एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है कि हमारे पास वो सब्जेक्ट टफ है। इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप टफ टॉपिक्स को राइट कीजिए, ओके, राइट कीजिए। आपको चलो हम सोशल साइंस का एग्जांपल लेते हैं। आपने लिखना शुरू किया कि क्या टफ है, जहाँ पे आपको लग रहा है कि आप 95 स्कोर नहीं कर पाओगे, ओके, प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूँ कि कहाँ नहीं कर पाओगे <coughs> सॉरी। तो आपको ये लग रहा होगा कि एसएस मुश्किल है क्योंकि History में क्या करेंगे, चलो Geography सर कर लेंगे, पॉलिटिकल साइंस भी हो जाएगी, इकोनॉमिक्स भी कर लेंगे सर, हो जाएगी, दिसंबर तक निपटा देंगे, लेकिन सर History में प्रॉब्लम आती है, ओके। अब हम एक टफ टॉपिक लिख रहे हैं, उसकी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप लिखिए कि History में प्रॉब्लम है, ओके, लिख लिया आपने। लेकिन History में देखिए, क्या History में पूरी में प्रॉब्लम है?
कंप्लीट में नहीं sir, Champaran movement, Kheda movement, Ahmedabad movement और असहयोग आंदोलन, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ये सब कुछ हमें पता है सर, ये तो हो जाएगा, थोड़ी डेट्स की प्रॉब्लम है। ओके, और जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है उसमें एक या दो टॉपिक में प्रॉब्लम, बाकी ये भी है हमें German unification, Italy unification, British unification, ये तो क्लियर है सर। तो हमारी History कंप्लीट प्रॉब्लम नहीं ना, हमारी प्रॉब्लम क्या है, तीन टॉपिक और कुछ डेट्स। डेट्स कितनी है सोचिए। History में जो पहला चैप्टर है हमारा, उस फर्स्ट चैप्टर में हमारी कुल इलेवन डेट्स आती है इंपॉर्टेंट। कितनी? इलेवन। जो सेकंड चैप्टर है उसमें हमारी डेट्स जो आ रही है, इंपॉर्टेंट डेट्स आ रही है, वो डेट्स है सेवनटीन, ट्वेंटी एट डेट्स होती है। आप टू और लगा लीजिए, थर्टी डेट्स है। हम थर्ड फोर्थ क्लास के बच्चे थोड़ी हैं जो थर्टी डेट्स को याद नहीं कर पाएंगे। थर्टी डेट्स, अब हमारी प्रॉब्लम कितनी छोटी हो गई कि थर्टी डेट्स बस कर लेंगे सर। अब तीन टॉपिक रहे तो तीन टॉपिक हमें जब पता चल गया तो उनको हम फोकस कर सकते हैं, टीचर से पूछ सकते हैं, गूगल बाबा से पूछ सकते हैं, हमें ईजिली वो मिल जाएंगे। क्योंकि हमें यही तो चीज़ है कि पहले हमें प्रॉब्लम को छोटा करना है, जितनी बड़ी दिखती है, क्योंकि हमें History से इसलिए डर लग रहा था कि हमें लग रहा था इतनी बड़ी है, तो हमें ऐसा ही साइंस में करना है। साइंस में क्या पूरी साइंस में प्रॉब्लम नहीं, दो चैप्टर में प्रॉब्लम है सर, दो चैप्टर में कंप्लीट में नहीं, उसमें भी छोटा सा टॉपिक मिलेगा। Maths में आपको दो टॉपिक मिलेंगे, तो वो प्रॉब्लम को पहचानिए, और प्रॉब्लम को तो हम मिल करके ख़त्म करते हैं ना, चार महीने रहते हैं अभी, सामना कर लेंगे, प्रॉब्लम तो पता चले ना हमारी प्रॉब्लम क्या है। तो इसलिए हमें क्या करना है, टफ टॉपिक्स को पहले लिखना है। अब जैसे डेट्स है तो डेट्स हमें पता चली, तो वो डेट्स आप कहाँ छोटी छोटी स्लिप्स बनाइए, रूम में जहाँ पर बैठते हो लगा दीजिए, चार महीने में बिना पढ़े ही याद हो जाएगी, रोज़ देखोगे तो आप। ऐसा हम क्लासरूम में करते हैं, क्लासरूम में जब History का चैप्टर होता है तो सारी डेट्स है वो रूम में लगी होती है, पूरे साल में एक एक बच्चे को याद होती है। तो वही चीज़ आपको भी फॉलो अप करनी है। टफ टॉपिक्स है वो पहले बाहर निकालिए ताकि आपका फोकस रहे और उन्हीं को टीचर्स के पीछे पड़ जाइए, ट्यूशन टीचर के पीछे पड़ जाइए कि हमें यही करने हैं, क्योंकि आपका नाइन्टी परसेंट सिलेबस ईजी है, आपको आता है, आपको पता है कि यहाँ प्रॉब्लम नहीं आएगी। टेन परसेंट है ना वही करते हैं हम, नाइन्टी का क्यों सोचें, हम टारगेट हंड्रेड का लेके चलेंगे। तो हमें टफ टॉपिक्स हैं उनको फाइंड आउट करना है और उन्हीं के साथ स्टडी करनी है, उनको स्किप नहीं करना है कि नहीं अभी छोड़ दिया, अभी नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं, अभी ही करना है। तो ये हमें करना है। एट्थ जो हमारा टॉपिक है कि प्रिपेयर नोट्स। पता आईएएस जो बनते हैं, आईपीएस जो बनते हैं, या जो भी सक्सेसफुल पर्सन होते हैं, एकेडमिक्स पार्ट्स की बात करें, एक चीज़ कॉमन होती है, वो सभी नोट्स बनाते हैं। कौन बना के देता है? वो खुद बनाते हैं नोट्स। अगर आप फोटोकॉपी करवाते हो तो रहने दीजिए, आपसे नहीं हो पाएगा। नोट्स बनाने हैं, खुद बनाने हैं, हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं। हाँ ये है कि आप कोई और नोट्स ले सकते हो, उनके बेस पे नोट्स बना सकते हो, लेकिन आपके हाथ से लिखे होने चाहिए।
नोट्स बनाते हैं तो हम चीज़ों को समझते हैं। नोट्स बनाते हैं, जिस बच्चे ने नोट्स बना लिया, गारंटी देता हूँ एट्टी परसेंट लेगा वो, चाहे उसने रिवाइज ना किया हो, ट्यूशन जाने की ज़रूरत उसे नहीं होती, क्योंकि हमने सारे टॉपिक पढ़ लिए और जब हम लिखते हैं हम उस चीज़ को समझते हैं कि ये चीज़ मेरे को अच्छे समझ में आ गई, ये नहीं आई तो भी उसको पता होता है कि मुझे ये नहीं आ रहा। तो नोट्स बनाने बेहद ज़रूरी है। आप नोट्स अच्छी क्वालिटी के बनाइए, आप उनको पॉइंट्स में लिखिए, हेडिंग्स बनाइए ताकि रिवीजन आसान हो जाए। नोट्स का मतलब ये नहीं कि एज इट इज़ उसको उतार लिया, आपको वैसे उतारना है जैसे आपको लगता है कि मुझे लर्न होने वाला है। पॉइंट्स, हेडिंग्स और जहाँ कहीं पे डायग्राम की ज़रूरत है। तो आपका अगर दस पेज का चैप्टर है तो उसके लगभग आपको तीन पेज का नोट्स तैयार करना है, यानी कि बहुत कम शॉर्ट में आप तैयार करने वाले हो। तो ये भी एक बेहद ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है अगर हमें अच्छा स्कोर करना है। और पता है, आप जिस दिन नोट्स बनाना सीख गए ना, उस दिन ये मान लीजिए कि आप कामयाब हो जाओगे। कामयाब होने की शुरुआत जो होती है वो इन्हीं नोट्स से होती है। जो बच्चे नोट्स के ऊपर आ गए, इट मीन्स दैट वो अभी रुकने वाले नहीं है, कभी नहीं रुकने वाले हैं। उसके बाद जो नाइन्थ हमारा टॉपिक है कि हमें क्या करना है, वो है कि हमें एन सी ई आर टी बुक्स के ऊपर फोकस करना है। सर हम एन टी एस ई की तैयारी कर रहे हैं, सर हमें नीट की तैयारी करनी है, हमें आई ए एस की तैयारी करनी है, एन टी एस ई से क्या होगा? मार्केट में हमारे ट्यूशन वाले टीचर तो बता रहे थे कि वो बुक्स अच्छी आई हुई है, हमारे जो मैम थे वो तो ये कहते हैं कि इस बुक से करो ये बेटर है, एन सी ई आर टी में कुछ नहीं है। सही बात है ना, क्योंकि हमारा जो एग्ज़ाम आता है, नीट का आता है, एन टी एस ई का आता है, Board Exam आते हैं, वो तो मंगल ग्रह से आते हैं। ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं होता जिसमें ऐसा क्वेश्चन आ जाए जो एन टी एस ई से बाहर हो, हो ही नहीं सकता। क्योंकि जैसे हम क्वेश्चन पेपर सेट करते हैं आपके लिए, तो क्या दिया जाता है हमें? एन सी ई आर टी की बुक होती है हमारे पास, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर होता है, सिलेबस होता है, तीन चीज़ें हमें मिलती हैं और हमें वहीं बैठ करके जहां हमारी ड्यूटी होती है हमें एग्जाम को प्रिपेयर करते हैं। तो क्या हो सकता है कि क्वेश्चन है वो एन टी जो एन सी ई आर टी से बाहर है? कभी नहीं आ सकता। हमेशा याद रखिए कि जो की है वो एन सी ई आर टी बुक्स होती है। तो एन सी ई आर टी बुक्स है, अगर नहीं निकाली तो उन्हीं को निकालिए, उन्हीं चैप्टर को पढ़िए। जैसे हिंदी में हमने पढ़ लिया, एस एस में पढ़ लिया, चैप्टर पढ़ लिया, बस हो गया। साइंस में पढ़ लिया, बस हो गया कंसेप्ट। उन्हीं के बेस पे पढ़िए और नोट्स तैयार कर लीजिए साथ ही साथ। ओके, तो एन सी ई आर टी पर ही फोकस करना है। Don't go with these help books के साथ हमें बिल्कुल नहीं जाना है, कंफ्यूज हो जाते हैं, एक जगह कुछ अलग लिख रहे हैं, दूसरी जगह कुछ अलग लिख रहे हैं, कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाता। और कंसेप्ट क्लियर होगा तभी हम दूर तक जा पाएंगे। ओके, तो एन सी ई आर टी को हमें फोकस करना है। और स्पेशली एटी परसेंट तो लेना बिल्कुल इसलिए इजी हो जाता है कि जो भी उसमें टेक्सुअल क्वेश्चंस दिए होते हैं, इंपॉर्टेंट जो हाईलाइट करके पॉइंट्स दिए होते हैं, लगभग वही रिपीट होते हैं।
टेंथ है कि हमें डाउट्स को लिखना है, डाउट्स को लिखना है। आपको हमेशा अभी से मान लीजिए कि एक अपनी पर्सनल नोटबुक लगा लीजिए, डायरी लगा लीजिए, वो हमेशा अपने साथ रखिए, बैग में रखिए, ट्यूशन जा रहे हो अपने साथ रखिए, अगर आप स्कूल रीओपन होते स्कूल जा रहे हो, आप जब भी अपने पास रखिए जब आप पढ़ने बैठते हो। डाउट्स क्या होता है, कई बार मन में आता है कि ये क्वेश्चन ऐसे कैसे होगा, पूछना है, हम वो पूछ नहीं पाते क्योंकि उस वक्त हमें लगता है कि किससे पूछें, लेकिन वो माइंड में रहता है, माइंड में रहता है तो हमारे लिए वो डिस्ट्रैक्शन बन जाता है, हमारा आधा घंटा ख़राब कर दिया, एक घंटा ख़राब कर दिया, या हमने पूछा नहीं है उसको, पूछा नहीं, माइंड में तो ये था कि नहीं ये पूछना है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, और जब Board Exam में बैठते हैं पता चलता है वही क्वेश्चन आ गया। अब डिस्ट्रैक्शन हुआ अलग से, लॉस हुआ और वो आ गया अलग से, तो इसलिए हमें उसको राइट डाउन करना है। राइट डाउन करने से क्या होता है, हमारा माइंड फ्री हो गया कि हमने इसको लिख लिया। हमेशा अपने साथ रखिए, बट हमें गूगल सर्च नहीं करना है, हमें कंप्यूटर का यूज़ नहीं करना है इन बिटवीन जब आप पढ़ रहे हो, क्योंकि हम जब सर्च करने बैठेंगे तो हमारा टाइम बहुत लगने वाला है, हमारा सारा शेड्यूल गड़बड़ हो जाएगा। हमें उसको लिखना है, जब हम फ्री टाइम में होंगे तब उसको हम सर्च कर सकते हैं। बेटर ये है कि हम गूगल पे सर्च करने के बजाय अपने फ्रेंड से पूछें, बेटर ये है कि हम अपने टीचर से पूछें, क्योंकि फ्रेंड से पूछोगे तो भी आप उनको डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। हो सकता है उनका भी यही आइडिया हो कि नहीं मुझे फ़ोन कॉल्स रिसीव नहीं करनी है, तो आप पाँच ही छः डाउट्स हों आपके, कई सारे डाउट्स हों, तब आप कॉल कीजिए, तब आप टीचर से बात कीजिए। आप एक मेंटर टीचर ले सकते हो, आपके जो फेवरेट टीचर्स हैं आपको लगता है कि हेल्प करते हैं, तो हमेशा जब भी डाउट्स हो, कुछ कन्फ्यूजन हो तो आप उनसे पूछिए। आपके अगर बड़े ब्रदर सिस्टर उनको आप मेंटर मान लीजिए। ओके, तो हमें डाउट्स जो हैं उसके लिए एक नोटबुक रखनी है, उनको लिखना है, लेकिन गूगल नहीं करना है तुरंत, एक एक क्वेश्चन नहीं पूछना, फ्रेंड्स को मैसेज नहीं करना है, एक साथ पूछने हैं। ओके, उसके बाद हमें क्या करना है कि हमें टेक फन सीरियसली, हमें स्टडी करनी है, दैट्स ओके, लेकिन इतना भी सीरियस नहीं होना। आप बीच में टीवी देखिए, दैट्स ओके, आपको न्यूज़ देखनी है, दैट्स ओके, आप न्यूज़पेपर पढ़ना है, दैट्स ओके, आप गार्डनिंग कर सकते हो, आप कुकिंग में हेल्प कर सकते हो, आप पक्षियों को दाना खिला सकते हो, आप छत पे जा सकते हो। जो भी चीज़ें करनी है आपको रूटीन में, वो चीज़ें रिलैक्स के लिए ज़रूरी है। म्यूज़िक सुनना है सुनिए, टीवी देखना है एक घंटा वो देखिए। तो हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि हमें बिल्कुल सीरियस नहीं होना है, क्योंकि हम अगर सीरियस हो गए तो शायद हम बीमार भी हो जाएंगे। ऐसा होता है ना, हम सीरियस हो गए, बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गए, और जब टेंशन में आते हैं तो भी हम उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाते। एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया था मैंने क्लास में, जैसे स्टूडेंट्स के न्यूज़पेपर आते थे, जनरली न्यूज़पेपर आते थे और दो या चार बच्चे हमें बताते थे कि आज सर ये हेडिंग्स आई है और ये मतलब मेन न्यूज़ है, हेडलाइंस ये है आज की न्यूज़पेपर की। दैट वॉज जस्ट रूटीन था, बता देते थे। अब एक दिन बच्चों को ये बोला गया कि आपको आधे घंटे के बाद मैं सुनने वाला हूँ कि आज के न्यूज़पेपर में क्या है। मतलब डेली वो बताते थे, कुछ नया नहीं था। लेकिन उस दिन जब आधे घंटे के बाद पूछा गया तो most of the students were unable to reply. ज़्यादातर बच्चे अटक गए थे। क्यों अटक गए थे? क्योंकि इस बार उन्होंने इसको ये सोच के ले लिया था कि ये तो एग्ज़ाम है, पूछने वाले हैं सर, हमें बताना है। और उससे पहले क्या था, वो नेचुरल ले रहे थे। तो आपको भी एग्ज़ाम को नेचुरल लेना है कि एग्ज़ाम ही तो है, जो आता वही तो लिखना है, कुछ अलग थोड़ी है। तो इसलिए हमें इतना भी सीरियस नहीं होना, हमें जो रूटीन के वर्क हैं वो करने हैं, बस मैरिज को अटेंड करना है, अननेसेसरी है तो उसको अवॉइड कर सकते हो। बाकी आप थोड़ा थोड़ा टाइम अपना डेली रूटीन में सेट कीजिए कि आपको क्या करना है, अपनी हॉबी को भी दीजिए। ओके, उसके बाद हमें चैलेंज योर सेल्फ, यानी हमें अपने मॉक टेस्ट दे सकते हैं। उसमें कोशिश कीजिए कि आप खुद को चैलेंज कीजिए कि लास्ट टाइम अगर आपके 40 में से 38 आए थे तो इस बार 37 कैसे रह गए, चैलेंज कीजिए। आप अटक कैसे गए। बहुत सारे आपको क्वेश्चंस अवेलेबल होंगे, ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हो जाएंगे। तो आपको चैलेंज करना है खुद को कि हम उससे बेटर जाएं। अगर नीचे जा रहे हैं तो आपको टेंशन होनी चाहिए कि हाँ कुछ गड़बड़ है। ओके, तो इसमें चैलेंज करना है आपको, चैलेंज अपने स्पीड को भी चेक करना है कि आप क्या सही डायरेक्शन में जा रहे हो जो आपने शेड्यूल बनाया था फैब तक का, वो भी चेक करना है। साथ ही साथ आपका स्कोर है वो इम्प्रूव होना चाहिए, चैलेंज करना है। ओके, चैलेंज करने में आप ये भी रख सकते हो, रूटीन में अगर स्कूल क्लासेस लगती है तो उसमें ये भी देख सकते हो, आपने टॉप फाइव आपके कंपटीटर देखिए, उनके साथ मुकाबला कीजिए, उनको बताए बिना मुकाबला कीजिए आप कितना आगे निकले। अगले नेक्स्ट में प्री बोर्ड वन में क्या स्कोर है, प्री बोर्ड टू में आप कितना आगे निकलते हो। तो आपको चैलेंज करना है, मज़ा और आएगा। उसके बाद हमें एक चीज़ और फिर फोकस करना, वो है कि thirty percent read and seventy percent recite. हमें रीड करना है लेकिन उसको सिर्फ रीड नहीं करना है, उसको हमें रिवाइज करना है। Revise is the key here, यानी रिवीजन करना है हमें। जैसे पहली बार हमने किया तो हमें डेली रूटीन में ये देखना है कि हमने जितना पढ़ा उसके बाद 40 मिनट्स डेली ऐसा टाइम रखें कि उसको रिवाइज़ करें मोटे तौर पे कि हमने क्या पढ़ा। हम 10 डेज़ के बाद रिवाइज़ करें जो हमने 9 डेज़ में किया है, क्योंकि रिवीजन नहीं होगा तो भी शायद हमें थोड़ा कॉन्फिडेंस कम लगे, हमें लगे कि अच्छा हमने पढ़ तो लिया लेकिन ओह अब तो मुझे याद ही नहीं आ रहा क्या पढ़ा था उस चैप्टर में। तो वो कॉन्फिडेंस के लिए ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस रहेगा तो हम बेटर प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो हमें रीडिंग के साथ साथ रिवीजन के लिए एक फिक्स स्लॉट रखना। हमें ये नहीं कि फर्स्ट कर लिया, second, third, fourth, fifth, fifteen chapter हो गए, फर्स्ट को हमने छोड़ दिया, नहीं, बीच में साथ ही साथ हमारा रिवीजन चलना चाहिए। फोर्टीन्थ है कि टेक शॉर्ट इंस्टेंट टेस्ट्स।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है वो हमें सॉल्व करने हैं, कब जा कर के करने हैं, हमें जैन से इनको शुरू कर सकते हैं। आपके क्वेश्चंस, कितने क्वेश्चंस आपके 85% जो क्वेश्चंस होते हैं वो रिपीट होते हैं। आप अगर 2016, 17, 18, 19, 20 की अगर क्वेश्चन पेपर को उठाओगे, आपके लिमिटेड से क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन आप उसमें एक चीज़ चेक करोगे कि मोस्टली क्वेश्चंस की लैंग्वेज चेंज हो गई, लेकिन क्वेश्चन वही आ रहे हैं, और होता भी ऐसे ही है। तो आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है, एक तो आइडिया हो जाएगा, थोड़ा कॉन्फिडेंस रहेगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, कॉन्फिडेंस रहेगा पैटर्न को लेकर के, कॉन्फिडेंस रहेगा कि ऐसे क्वेश्चन आने वो तो मुझे आते हैं, कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और तैयारी भी हो जाएगी, थोड़ा आइडिया भी बेटर लग जाएगा कि क्वेश्चन तो वही है जो टॉपिक जो आप पढ़ रहे हो, बस क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज होती है। वो लैंग्वेज चेंज कैसे होती है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लैंग्वेज चेंज हो गई, हम मेंटली तौर पे प्रिपेयर्ड नहीं थे, हम उस क्वेश्चन को नहीं समझ पाए, बाहर आते हैं एग्जाम सेंटर के बाहर, उफ ये करना था क्या, अरे यार मुझे ये तो आता था, मुझे समझ में ही नहीं आया, मत कंफ्यूज हो गया, मैं कंफ्यूज हो गई। क्यों हो गए? क्योंकि हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं देखे। तो वो हमें देखना है, ईजिली ऑनलाइन अवेलेबल हैं, लेकिन ऑनलाइन हमें उनको चेक नहीं करना, हमारे पास उनका प्रिंट होना चाहिए, तभी हम बेटर तरीके से बार-बार उनको रिपीटली हमें देखना है, तो उनको हमें निकालना है और उनको चेक करना है। ओके, फिफ्टींथ है नेवर फोर्स स्टडीज़, बेहद ज़रूरी है, फोर्स करने स्टडी नहीं होगी। कभी आपका मन नहीं होता पढ़ने का, कई बार ऐसा होता है कि हम बुक लेकर के बैठे हैं घंटे से और पहले ही चार लाइन पे बैठे हैं, माइंड में कुछ और चल रहा है, मन खुश नहीं है, स्टडी होगी नहीं होगी। जब मन ना हो ना तब मत कीजिए, बुक लेके नहीं बैठना हमें कि मन नहीं है तो बुक को बंद करना है, टीवी मोबाइल जो भी करना है, छत पे जाना है, डांस कीजिए, कुछ भी कीजिए, पढ़िए मत, क्योंकि स्टडी तब होगी जब हमारा मूड होगा। तो कभी-कभी ऐसा होता है, दैट्स ओके कि अगर आपका मूड नहीं है, दैट्स ओके अगर आप अच्छा फील नहीं, दैट्स ओके आपकी तबीयत ठीक नहीं है, या दैट्स ओके आपके घर में आपके कज़न आए हुए हैं या आपके रिलेटिव आए हुए हैं और आपका मन नहीं करा। अगर किसी दिन नहीं करा ना, कोई बात नहीं, लेकिन हमें उस वक्त बिल्कुल बुक खोल के नहीं बैठना, बंद ही कर देना है। हमें उनके साथ जो भी हमें एक्टिविटी करनी है वो कर सकते हैं, लेकिन जब हम पढ़ रहे हैं तो उस वक्त हमें सिर्फ पढ़ना है। तो ये थे कुछ टिप्स, कुछ बातें, छोटी-छोटी टिप्स थे, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद वो आपको उस मंजिल के पास ले जाएंगे। हम नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेकर के आएंगे जिसमें हम बात करने वाले हैं टाइम टेबल को सही से कैसे प्रिपेयर करना है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी बेहद अच्छे तरीके से चल रही होगी। ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, हमारे साथ भी बने रहिए। आपकी क्लास के टेंथ क्लास के सभी क्वेश्चन पेपर्स और सभी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हम इसी चैनल के ऊपर अवेलेबल करवाते रहेंगे टाइम टू टाइम। और आपकी क्लास के सोशल साइंस के सभी चैप्टर्स के नोट्स भी इसी चैनल के ऊपर अवेलेबल है, आप उनको चेक कर सकते हो। इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आज की वीडियो कैसे लगी या आपका कोई और डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.